Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
तो मुझे मुझे इसी से
आप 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 थोड़ा ये बताइए कि जितने आपने अपने जीवन में जो कंसेप्ट देखे हैं, आपने पूरी मेहनत की है, और ये जो कंसेप्ट है थोड़ा सा 107 साथी है, तो थोड़ा डिफरेंस पाँच मिनट दस मिनट में बताइए अपने अनुभव से।
देखिए, मैं जब पहले आप लोगों से जुड़ा था तो मुझे लग रहा था कि भाई ये भी एक ऐसा नया ग्रुप बनेगा जो आ, सिर्फ लोगों को इकट्ठा करके बातें करते रहेंगे और अपनी कोई इनकी अपनी कमिटमेंट नहीं होगी। लेकिन जैसे जैसे ये मीटिंगें चली और जैसे जैसे लोग जुड़े और इसमें जो उभार आया और सारी इंडिया से लोग जुड़े और हर पेशे से जुड़े हुए लोग जुड़े और हर काम करने वाले लोग जुड़े, तो मुझे ये एहसास होना शुरू हो गया धीरे धीरे कि यस, यही एक ऐसा जो संघ है जो हमारे पुरखों के चरण कमल पे चल के जो बदलाव हम चाहते हैं, जो अपना बचाव हम चाहते हैं, वो अगर कोई कर सकता है तो यही संघ कर सकता है। तो इसलिए मैं जब भी मुझे समय मिलता है, घंटा दो घंटे, तो मैं आपके साथ जुड़ता हूं ताकि मैं नई नई चीजें सीख सकूं और नई नई चीजों को मैं सीख भी रहा हूं। इसमें कोई मुझे एडमिट करने की है नहीं, क्योंकि बहुत कुछ पढ़ने का मेरे पास समय मिलता नहीं है, हालांकि किताबों का भंडार है मेरे पास। इसलिए मैं अब मुझे एक थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, मैं थोड़ा अनकंफर्टेबल हूँ कि जितने लोगों को भी हम इंटरनेशनली मैं जोड़ना चाहता हूँ, जहाँ मेरे मन में था कि मैं, मैं जोड़ पाऊंगा, उसमें मैं कोई ज़्यादा बड़े पैमाने पे कामयाब नहीं हूँ। ये भी मैं एडमिट करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरा प्रयास जारी है। आज ही मैंने कई लोगों से बात करी है, सब चाहते तो हैं लेकिन कैसे होगा ये, कैसे आ, उनको शायद जहाँ तो, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर वो रेगुलर आकर कॉन्सेप्ट भी सुन लें एक महीना लगातार, तो उनके विचार बदल सकते हैं उनका, क्योंकि विचार बदलेंगे तो ही आचार बदलेगा। अगर आचार बदलेगा तो शायद उनके बीच में उनका जो व्यवहार है वो भी बदलेगा और अपने लोगों को देखने का नजरिया भी बदलेगा। एक ये बात तो मैं आपको बड़े पैमाने पे एडमिट कर सकता हूँ कि भाई जितने भी लोग हम भारत से आए थे, जितने भी लोग हम भारत से आए थे, वो वो केवल एंड केवल अपनी आर्थिक जो स्थिति थी उसको सुधारने के लिए आए थे। हम कोई किसी का प्रचार करने के लिए नहीं आए थे, हम किसी के संघ में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में प्रवेश करने के नहीं, लिए नहीं आए थे। लेकिन जैसे जैसे हम जहाँ हुए तो हमें एक एक चीज का ध्यान रहा कि भाई जैसा वातावरण हम जहाँ देख रहे हैं, जैसा जैसे लोगों को इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी और ये सभ्य समाज में रहकर जो हमें अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, अगर ऐसी ही अपॉर्चुनिटीज हमें इंडिया में भी मिल जाती तो शायद हमें अपना देश छोड़ के बाहर नहीं आना पड़ता। और अगर हम यहाँ के लोग, यहाँ की जो बहुत सी सभ्य सोसाइटी में जो अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, या बहुत सी जो जहाँ ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, अगर हम उनके साथ हाथ मिलाकर भी चलें तो उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। एक्सक्यूज मी, लंदन में क्या हुआ है कि न्यू ईयर में सोलह डिग्री टेम्परेचर था, तो अभी माइनस में चला गया है, तो उससे थोड़ी परेशानी हो रही है।
जी जी।
तो तो अगर हम उनसे सीखते, उनके साथ हाथ मिला लेते और उनको अपने साथ सहयोग करने के लिए कहते, तो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन है जो फॉरवर्ड आती हैं, हमें साथ सहयोग करने की इच्छा भी रखती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे लोग ही उनका साथ सहयोग नहीं ले पा रहे। मेरे एक इंसान के जुड़ जाने से या मेरे एक मेंबर के जुड़ जाने से मसला कोई हल हो नहीं रहा। मैं चाहता हूं कि भाई बहुत से लोग जुड़े, लेकिन उनकी मानसिकता में मैं अभी कोई ज्यादा बदलाव नहीं आते देख रहा। मेरी प्रयास जारी है और मैं जब तक, अब मुझे अगर ऐसा ये श्योर हो गया है कि यही एक संगठन है या यही एक संघ है या यही एक ग्रुप है लोगों का जिसमें वैरायटी ऑफ पीपल है और बहुत बहुत अच्छी नॉलेज रखने वाले, अच्छे अच्छे काम करने वाले और अच्छे अच्छे विचार रखने वाले लोग हैं इसमें, तो यही हमारी बेड़ी पार लगाएगा, यही हमारे आ, हमें आ, जो सुधीर जी कह रहे हैं या अभिषेक राज जी कह रहे थे कि ये जो संविधान है जिसमें संविधान संविधान अपने आप में एक किताब ही है, लेकिन उसके अंदर जो लिखे हुए हमारे अधिकार हैं वो सर्वप्रिय है, सभी को प्यारे होने चाहिए क्योंकि वो सभी के लिए हैं, मेरे लिए नहीं, अकेले जा Sudhir Raj जी के लिए नहीं है, वो सभी के लिए है। और अगर सभी के लिए है तो उनको बचाने का फर्ज भी सभी का ही बनता है। अगर हम आ, अपनी ईगो, अपना अहंकार या अपना रुतबा छोड़कर एक दूसरे का साथ सहयोग करने के लिए तैयार नहीं होंगे तो मुझे लग रहा है जो थोड़ा बचा हुआ ये भी हमारे हाथ से फिसल जाएगा, जैसे रेत हाथ से फिसल जाती है। तो ऐसा ना हो, इसलिए मेरी अपनी पूरी कोशिश है कि भाई मैंने जो इस कंसेप्ट में समझा है, ऐसा नहीं है, मैंने बहुत सी ऑर्गेनाइजेशनों में काम भी किया है, उनकी फंक्शनों में भी काम किया है और मैंने उनको साथ सहयोग भी करा है। लेकिन जब मैं आउटपुट देखता हूँ उनकी कि उन्होंने अचीव क्या किया, बस यही है कि भाई फ़ंक्शन करनी है, फ़ंक्शन के लिए पैसा इकट्ठा करना है, एक दूसरे के लिए मंच लगाना है, कुर्सियाँ लगानी है और बड़ा भाषण देकर फिर घर को चले जाना है, फिर तीन महीने के बाद या चार महीने के बाद एक और फ़ंक्शन करनी है। तो उससे मुझे कोई आ, समाज के लिए या अपने लोगों के लिए कुछ हासिल होता नहीं दिखाई दिया। इसलिए मैं थोड़ा उनसे नाराज़ हूँ, मैं किसी की निंदा नहीं कर रहा। लेकिन अगर वो लोग भी चाहते हैं, आज हमारे सामने दो अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हमें गुलामी को स्वीकार करना है या अपनी आज़ादी को मेंटेन करना है। अगर हम अपनी आज़ादी को मेंटेन करना चाहते हैं, जिसमें इक्वालिटी है, लिबर्टी है, फ्रेटर्निटी है और भाईचारा है और जस्टिस है सारे के लोगों के लिए, तो हमें एक दूसरे के पीछे खड़े हो जाने या एक दूसरे के साथ खड़े हो जाने में कोई नुकसान नहीं है। अगर हमारा मकसद अपनी इस संविधान को बचाने का है। अगर आपको अपनी जिद पे ज़्यादा नाज है, अपनी जाति पे ज़्यादा नाज है, अपनी अपने ईगो से ज़्यादा नाज है, तो फिर आप किसी को डंडे मार के तो संग में ला नहीं सकते, लेकिन समझा सकते हैं। मुझे ये बात कहते हुए कि भाई अगर हम आज तक इतने लोगों को समझा पाए हैं और इतने लोगों को संग में ला पाए हैं, तो अगर हम इसी रफ्तार से और धीरज रख के काम करते रहेंगे तो मुझे दिखाई दे रहा है कि आने वाले समय में किसी के पास कोई और ऑप्शन रहने वाली नहीं है। केवल एंड केवल संघ में ही सभी को आना पड़ेगा और अपने अपने लिए, अपने बच्चों के लिए और बच्चों के बच्चों के लिए भी अगर कुछ बचा सकेंगे तो सिर्फ़ इसी संघ में आकर ही बचा सकेंगे, ये मुझे दिखाई दे रहा। तो इन्हीं साथों की बातों के साथ मैं अक्सर कहता हूँ कि भाई बातों ही बातों में विश्वास बदल जाते हैं, जिनके डिफरेंट विश्वास हैं, बातों ही बातों में विश्वास बदल जाते हैं और रातों ही रातों में इतिहास बदल जाते हैं। आ जाए अगर सड़कों पे बदलने वाले तो ज़मीन क्या है, आकाश बदल जाते हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधु साधु साधु।
जो कामयाबी है वो हमारे साथ है, क्योंकि जस्टिस हमारे साथ है और न्याय हमारे साथ है और हमारे बच्चों का जो भविष्य है वो हमारे साथ है, उसके लिए हम काम करते रहें। धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धा, जय संविधान।
क्योंकि आज बहुत सारे वकील भाई यहाँ पे इकट्ठा हैं और अलग अलग स्टेट से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे बहुत सारे वकील भाई आए हैं और अभी ये बात हुई है कि आने वाले सोमवार को हम हाउस में ये प्रपोजल रखेंगे कि वकीलों का जो संघ है वो अपना काम शुरू करे और ओपीडी जैसे डॉक्टर लगाते हैं वैसे कंसल्टेशन वकील ऑनलाइन देना शुरू करें। तो उसमें जो वकील साथी एक्टिवली काम करना चाहते हैं वो अपना फोन नंबर और अपना एरिया ऑफ प्रैक्टिस और अपना जिस जगह पे वो हैं, जिस कोर्ट में वो हैं, वो चैट बॉक्स में डाल दें ताकि उनसे बात हो जाए और हम जो हमारा कंसल्टेशन ऑनलाइन करने की का एक प्रपोजल है उस पर काम करना शुरू कर सकें। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saranam gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddham saranam gacchami. Dutiyampi buddham saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi sangham saranam gacchami.
साधु साधु।